हमारे पिछले वीडियो से हम जानते हैं कि वर्चुअल इमेजेस क्या हैं। वर्चुअल इमेज वो इमेज है जो मिरर के पीछे एक पोजीशन में बनती है, लेकिन वास्तव में वो वहाँ नहीं बनती है क्योंकि मिरर के पीछे लाइट रेज नहीं पहुंचती। plane mirror से बनी इमेजेस की कुछ प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। एक कैरेक्टरिस्टिक हम पहले ही देख चुके हैं। plane mirror से बनी इमेज वर्चुअल होती है, या दूसरे शब्दों में कहें तो वो रियल इमेज नहीं होती है। plane mirror से बनी इमेज की दूसरी कैरेक्टरिस्टिक ये है कि जो इमेज बनती है वो हमेशा इरेक्ट या अपराइट होती है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप अपनी इमेज को मिरर में देखें तो आप देखेंगे कि वो स्ट्रेट या इरेक्ट है, लेकिन क्या ये हमेशा इरेक्ट ही होगी? जरूरी नहीं है। ये शायद इन्वर्टेड भी हो सकती है। हम इन्वर्टेड को ऑपोजिट ऑफ अपराइट भी सोच सकते हैं। हाँ, एक इन्वर्टेड इमेज का मतलब अपसाइड डाउन इमेज होता है। कॉन्केव मिरर्स इन्वर्टेड इमेज बना सकते हैं, प्लेन मिरर्स इन्वर्टेड इमेज कभी नहीं बना सकते। plane mirror से बनी इमेज की तीसरी कैरेक्टरिस्टिक यह है कि वो मिरर के दूसरे तरफ के ऑब्जेक्ट के सेम साइज की होती है। एग्जाम्पल के लिए अगर किसी व्यक्ति की लंबाई चार फीट है तो इमेज की लंबाई भी चार फीट होगी। और अगर हम एक सर्कुलर कॉइन के प्लेन सरफेस को plane mirror के पास लाएं तो दोनों कॉइन और उसकी इमेज का डायमीटर सेम ही होगा। plane mirror से बनी इमेज अपसाइड डाउन नहीं होती, लेकिन लैटरली इन्वर्टेड होती है। इससे हमारा क्या मतलब है? जब हम हमारा लेफ्ट हाथ उठाते हैं तो मिरर में जो इमेज है वो अपना राइट हाथ उठाती है। हमारा लेफ्ट इमेज का राइट है और उसी तरह हमारा राइट इमेज का लेफ्ट। तो एक image left right reversal follow करती है। plane mirror से बनी इमेज लैटरली इन्वर्टेड होती है। अब हम हमारे लास्ट पॉइंट पर आते हैं। फाइनली बनी हुई इमेज मिरर की उसी दूरी पर होती है जितने की ऑब्जेक्ट होता है। आप इस ऑब्जर्वेशन को खुद ही वेरीफाई कर सकते हैं। आपको इसके लिए एक चेस बोर्ड और कोई भी चेस पीस जैसे कि किंग चाहिए होगा। plane mirror को बोर्ड के एज पर रखें जैसे कि पिक्चर में दिखाया गया है। किंग और उसकी इमेज की पोजीशन को देखिए। क्या ये दोनों मिरर से सेम दूरी पर हैं? ठीक है, आप प्रत्येक के सामने नंबर ऑफ स्क्वायर्स को गिन सकते हैं। ऑब्जेक्ट के लिए सामने सेवन स्क्वायर्स हैं और इमेज के लिए भी सेम है। आप किंग को चेस बोर्ड पर कहीं भी ले जा सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या उसकी इमेज हमेशा मिरर से उतनी ही दूरी पर है जितना कि किंग है। तो ये plane mirror से बनी इमेजेस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक थे। चलिए इन्हें जल्दी से रिव्यू कर लेते हैं। पहले, plane mirror से बनी इमेजेस वर्चुअल होती हैं, रियल नहीं। दूसरी, जो इमेज बनती है वो हमेशा इरेक्ट या अपराइट होती है। तीसरी, जो इमेज बनती है उसका साइज मिरर से दूसरी ओर रखे ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर होता है। और आखिर में जो इमेज बनती है वो मिरर से उतनी ही दूरी पर होती है जितनी कि ऑब्जेक्ट होता है। हमारे अगले वीडियो में हम देखेंगे कि plane mirror इमेजेस के लिए रे डायग्राम्स क्या होते हैं और उन्हें कैसे ड्रॉ करते हैं।